हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे karwa chauth vrat के भोग की थाली, जो भोग हम शाम को पूजा के बाद भगवान को भी चढ़ाते हैं और ख़ुद भी वही खाते हैं, उसकी थाली बनाएंगे। मैं यूपी से हूँ और यूपी की साइड हमारे यहाँ यही सारी चीज़ें बनती हैं। अगर आपके यहाँ कुछ और बनता हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपके यहाँ क्या बनता है। चलिए देख लेते हैं इस थाली को कैसे बनाना है। इस थाली के लिए सबसे पहले हम कढ़ी बनाएंगे, जिसके लिए मैंने आधा कटोरी बेसन ले लिया है। उसमें बेसिक मसाले डालेंगे, हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, उसके बाद थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर, थोड़ी सी मैंने यहाँ पर अदरक और हरी मिर्ची का पेस्ट ले लिया है। तीन बड़े चम्मच दही डाल देंगे और पहले दही और बेसन को साथ में मिला लेंगे। उसके बाद हम पानी ऐड करके इसका एक घोल बनाकर तैयार कर लेंगे। व्रत के थाली में हम लहसुन प्याज का यूज़ नहीं करते हैं हमारे तरफ। अगर आप करते हैं तो आप अदरक और हरी मिर्च के पेस्ट में लहसुन भी यूज़ कर सकते हैं। जब हमारा घोल एकदम लम्प फ्री हो जाए, अच्छे से घुल जाए, उसके बाद इसमें पानी डालकर इसको पतला कर लेंगे, क्योंकि इसकी हमें कढ़ी बनानी है। यहाँ पर घोल को मैंने अच्छे से पतला कर लिया है। अब हम एक कढ़ाई को चढ़ा देंगे गैस पर। इसके बाद कढ़ाई में सरसों का तेल डालेंगे, आधा चम्मच मेथी डालेंगे, आधी चम्मच जीरा डालेंगे, थोड़ी सी हींग डालेंगे और मेथी और जीरे को रखने देंगे। उसके बाद करी पत्ता और तीन लाल मिर्च डालकर तड़का लगा देंगे। तड़का लगाने के बाद हम इसमें जो हमने घोल बनाकर तैयार किया था बेसन का, उसे डाल देंगे। ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। बेसन का घोल पतला ही रखें, बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखना है, क्योंकि अभी भी हमें इसे पकाना है। और कढ़ी है तो कढ़ी को बहुत ज़्यादा देर तक पकाया जाता है, इसलिए उसका नाम कढ़ी है, काढ़ा जाता है। यहाँ पर मैंने बेसन तो डाल दिया है, लेकिन जैसे ही आप इसे पकाना शुरू करेंगे ये बहुत ही जल्दी थिक होने लगता है, इसलिए मैं इसमें और पानी ऐड कर रही हूँ और इसके बैटर को बहुत ज़्यादा पतला कर देंगे। पतला करने के बाद इसे हमें मीडियम आंच पर पकाना है तब तक जब तक इसमें उबाल ना आ जाए। और उबाल आने के साथ साथ इसे हमें चलाते भी रहना है, नहीं तो हमने दही या मट्ठे का यूज़ करते हैं जब तो क्रेडल सा हो जाता है। अगर हम चलाएंगे नहीं, स्मूथ कढ़ी बनकर नहीं तैयार होगी, इसलिए बीच बीच में चलाते रहेंगे। जब इसमें एक बार उबाल आ जाएगा तब हम इसे चलाना बंद कर देंगे, तब हम कुछ इंटरवल के बाद चलाएंगे। कढ़ी में हमारे उबाल आ चुका है, अब हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे और अपने पकोड़े बनाने की तरफ चलेंगे। पकोड़े का बैटर बनाने के लिए दो कटोरी बेसन में थोड़ी सी अजवाइन, बाकी बेसिक मसाले जैसे कि गरम मसाला पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर और नमक डाल देंगे। अदरक हरी मिर्च का पेस्ट भी डाल देंगे और पिंच भर सोडा डालेंगे। इसके बाद मैं इसमें तीन बड़े चम्मच दही ऐड कर रही हूँ। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, लेकिन दही डालने से आपके पकौड़े बहुत सॉफ्ट बनते हैं और कढ़ी को अच्छे से ऑब्जॉर्व करते हैं। मैंने इसमें पिंच भर सोडा भी डाला है। सोडा डालने से हमारी पकौड़े जो होते हैं बहुत अच्छे से राइज होते हैं। फिर वो कढ़ी को ऑब्जॉर्व करेंगे कि नहीं, इसका टेंशन नहीं रहता, बहुत सॉफ्ट सॉफ्ट से बनते हैं और फूल भी जाते हैं।
हमारा एक स्मूथ बैटर बनकर तैयार हो चुका है। अब हम इसे साइड में रख देंगे और एक बार अपनी कढ़ी को चेक कर लेंगे कि किस हालत में है। बीच बीच में कढ़ी को चलाते रहना है। कढ़ी चेक करने के बाद मैंने एक कढ़ाई चढ़ा दी है गैस पर, उसमें डाल दिया है तेल पकौड़ों को तलने के लिए। तेल हमारा गर्म हो जाए उसके बाद एक चम्मच की मदद से एक एक करके पकौड़ों को डालते जाएंगे। पकौड़े डालने के दो तीन मिनट तक ऐसे ही रहने देंगे। उसके बाद इसे करछी की मदद से अलट पलट देंगे। दोनों तरफ से अच्छा कलर आने तक हमें पकौड़ों को मीडियम आंच पर पकाना है। जब हमारे पकौड़ों में अच्छा कलर आ जाए, जैसा कि अभी आप देख सकते हैं हमारे पकौड़ों में अच्छा कलर आ चुका है, अब हम इन्हें निकाल लेंगे। और इसी तरह से हमारे पास जितना भी बैटर है सारे बैटर को फ्राई कर लेंगे। हमने सारे पकौड़े बनाकर तैयार कर लिए हैं और कढ़ी को भी हमारे पकते हुए काफ़ी ज़्यादा टाइम हो चुका है, उसे एक बार हम चेक कर लेंगे। कढ़ी हमारे पकते पकते थोड़ी सी पहले से थिक हो गई है, हमने काफ़ी सारा पानी डाला था इसलिए हमारी कढ़ी पक चुकी है। अब हम इसमें जो हमने पकौड़े बनाए थे उसे डाल देंगे। पकौड़े डालने के बाद इसे पाँच सात मिनट के लिए मीडियम आंच पर फिर से पका लेंगे, जिससे कि पकौड़े और कढ़ी का फ्लेवर एक साथ अच्छे से मिल जाए और पकौड़े कढ़ी को अब्जॉर्ब कर ले। कढ़ी और पकौड़े को साथ में पकाते हुए पाँच सात मिनट हो चुके हैं। अब हम गैस को बंद कर देंगे। हमारी कढ़ी बनकर तैयार हो चुकी है। इसके बाद हम फरे बनाएंगे, जिसके लिए एक कटोरी चावल के आटे में थोड़ा सा नमक डालेंगे। थोड़ा थोड़ा करके गर्म पानी डालेंगे। गर्म पानी तब तक डालेंगे जब तक कि सारा आटा एक साथ ना आ जाए और ये ना लगने लगे कि इतने पानी में आटा गुथ जाएगा। गर्म पानी यहाँ पर गुनगुना नहीं है, अच्छा गर्म पानी है। गर्म पानी ऐड करने से इसका जो टेक्सचर होता है सॉफ्ट हो जाता है। एक बार सारा पानी ऐड करने के बाद हम एक थाली से इसे ढक देंगे रेस्ट करने के लिए, क्योंकि अभी ये बहुत ज़्यादा गर्म है तो हम गूंद नहीं सकते हैं। जब तक ये रेस्ट कर रहा है तब तक हम स्टफिंग बनाएंगे, जिसके लिए मैंने आधी कटोरी उड़द दाल को थोड़ी देर भिगो कर रखा था। उसके बाद इसे एक मिक्सर ग्राइंडर जार में डालकर एक पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। इसे बिना पानी के ही पीसना है। इसके लिए हमें इसे पल्स मोड में पीसना होगा। पल्स मोड में करके इसे पीस लें, थोड़ा दरदरा रहेगा फिर भी चलेगा। उसके बाद हम इसमें थोड़ी सी काली मिर्च, हींग, नमक और जो हमने अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट बनाया था उसे डाल देंगे। इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फरे बनाने की डिटेल रेसिपी मेरे चैनल पर डली हुई है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से जाकर आप चेक कर सकते हैं अगर आपको और डिटेल में जानकारी चाहिए। अच्छे से स्टफिंग को मिक्स करने के बाद हम चलेंगे आटे की तरफ। आटा हमारा थोड़ा सा ठंडा हो चुका है और ये मुलायम भी हो चुका है। अब हम इसे गूंद लेंगे। चावल का आटा अभी बर्तन में और हाथ में बहुत ज़्यादा चिपक रहा है, इसलिए हम थोड़ा सा इसमें घी डाल देंगे। घी डालने के बाद इसे मसलेंगे तो बहुत ही अच्छे से आटा हाथ को भी और बर्तन को भी छोड़ देगा और बहुत आसानी से चिकना भी हो जाएगा, स्मूथ हो जाएगा। हमने आटे को थोड़ी देर के लिए रेस्ट पर रखा था, इसलिए उसे गूँथना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, फटाफट से रेडी हो जाता है। आप देख सकते हैं हमारा आटा कितना बढ़िया स्मूथ गुथ चुका है। इसमें बाइंडिंग भी आ जाती है जब हम इसे गर्म पानी से गूँथते हैं।
आटा हमारा तैयार हो चुका है। इसके बाद हम स्टीम करने के लिए थाली तैयार कर रहे हैं, उसमें घी लगा कर रखेंगे। इसके बाद आटे में से हम छोटी सी लोई तोड़ लेंगे, उसे हाथ में रोल करके चिकना कर लेंगे और उसे पतला करेंगे। हाथ में थोड़ा घी ज़रूर लगा लें, नहीं तो बाद में ये चिपकने लगेगा। उसके बाद उंगली की मदद से इस तरह से थोड़ा प्रेस करें और जो हमने स्टफिंग बना कर रखी है उसे लगा दें। स्टफिंग लगाने के बाद दोनों साइड्स को थोड़ा सा प्रेस करें और स्टफिंग को इवन कर दें। हमारे फरे के शेप बनकर तैयार हो चुके हैं। इसे हम प्लेट में रख लेंगे और इसी तरह से हम अपने जितने भी फरे हैं बनाकर तैयार कर लेंगे। जब तक हम फरे तैयार कर रहे थे तब तक मैंने एक कढ़ाई में पानी रख दिया था गर्म होने के लिए। पानी यहाँ पर गर्म हो चुका है, उसमें मैंने एक स्टैंड रख दिया है। उसके ऊपर हम अपने स्टीम वाली थाली रखेंगे और ढक कर 15 से 20 मिनट के लिए मीडियम आंच पर इसे पका लेंगे। जब तक हमारे फरे स्टीम हो रहे हैं तब तक हम यहाँ पर दही वड़े की तैयारी कर लेंगे, जिसके लिए मैंने एक कटोरी उड़द दाल को और आधी कटोरी मूंग दाल को अच्छे से वॉश करके भिगो लिया था। दोनों दालें भीग चुकी हैं। अब इन्हें एक एक करके अलग अलग पीस लेंगे। इसमें पानी ना के बराबर डालें या कम पानी डालकर एक स्मूथ बैटर बनाकर तैयार करना है। इसे दरदरा नहीं रखना है, एकदम स्मूथ रखना है। थोड़ा पानी अगर डालने की ज़रूरत लगे तो डाल दें, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालें, नहीं तो बैटर हमारा गीला हो जाएगा तो वड़े हमारे अच्छे से शेप नहीं होंगे। यहाँ पर मैंने उड़द और मूंग दोनों दाल को पीस लिया है। मूंग दाल थोड़ी पतली बनती है, इसलिए उड़द दाल को जितना हो सके उतना थिक रखें। उसके बाद इसमें नमक डाल देंगे। नमक डालने के बाद दोनों दालों को आपस में पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे, उड़द दाल और मूंग दाल को। मिक्स करने के बाद इन्हें हमें फेंटना है, इसमें एयर इनकॉर्पोरेट करनी है। इसे हमें तब तक फेंटना है जब तक ये फूल ना जाए, इनमें थोड़ी सी हवा ना आ जाए। हाथ की मदद से कुछ इस तरह से, जैसा आप देख रहे हैं, इसी तरह से हमें फेंटना है। फेंटने से हमारे वड़े फ्लफ़ी और मुलायम बनते हैं, इसलिए फेंटना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको हाथ से फेंटने में दिक्कत हो रही है तो आप इलेक्ट्रिक बीटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे भी इसे फेंट सकते हैं और बहुत ही अच्छे से फिट जाते हैं। एक बार फेंट लेने के बाद इसे चेक करेंगे कि ये अच्छे से तैयार हो चुके हैं कि नहीं, जिसके लिए कटोरी में पानी लेंगे और थोड़े से बैटर को डालेंगे। बैटर जब ऊपर आ जाए इसका मतलब ये रेडी हो चुका है। जब तक हमने वड़े की तैयार की तब तक हमारे फरे भी बनकर तैयार हो चुके हैं। अब हम इन्हें निकाल देंगे और ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। दही वड़ा का बैटर हमारा रेडी है, इसलिए मैंने कढ़ाई में तेल डालकर चढ़ा दिया है गर्म होने के लिए। तेल को हमें मॉडरेट गर्म करना है, ज़्यादा गर्म नहीं करना है। इधर मैंने एक पतीले में गर्म पानी ले लिया है गुनगुना। उसके बाद उसमें हम थोड़ा सा हींग डाल देंगे और थोड़ा सा नमक डालकर अच्छे से मिला देंगे। इसी में हमें वड़ों को भिगो कर रखना है जब हम फ्राई करेंगे। तेल हमारा मॉडरेट गर्म हो चुका है। अब मैं हाथ की मदद से कुछ इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़े काट रही हूँ तेल में। अगर आप चाहें तो बड़ा साइज़ भी बना सकते हैं, लेकिन मैं ज़्यादा बड़ा नहीं रख रही हूँ। मैं हाथ से इसे डाल रही हूँ, आप चाहें तो चम्मच की मदद से भी डाल सकते हैं।
वड़े को फ्राई करने के लिए तेल का टेम्परेचर बहुत मैटर करता है। अगर तेल का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा कम है तो वड़े डालने के बाद शेप नहीं पकड़ेंगे, तेल में ही फैल जाएंगे, गोल नहीं होंगे। और अगर बहुत ज़्यादा हाई है तो वड़े बहुत जल्दी कलर पकड़ लेंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे, जो कि बाद में हार्ड बन जाएंगे। एक बार सारे वड़ों को तेल में डालने के बाद दो तीन मिनट के लिए उसे वैसे ही पकने दें। उसके बाद जब ये हल्के से शेप में आ जाए तब इन्हें चला दें। चलाने के बाद इसे मीडियम आंच पर ही हमें पका लेना है जब तक कि इनमें अच्छा गोल्डन कलर ना आ जाए। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे वड़ों में अच्छा गोल्डन कलर आ चुका है। अब हम इन्हें निकाल लेंगे और निकाल कर इसे बाहर नहीं रखना है, सीधे हमने जो पानी बनाकर तैयार किया था उसमें डाल देंगे। इसी तरह से हम अपने सारे वड़े बनाकर तैयार कर लेंगे।
अगर आपने वड़े के बैटर को अच्छे से फेंटा हुआ है तो ये बहुत ही जल्दी पानी को सोक कर लेते हैं। आधे घंटे में ही ये सर्व करने के लायक हो जाते हैं। फ़िलहाल मैंने सारे वड़ों को बनाकर साइड कर दिया है। जब तक हमारे वड़े फूल रहे हैं तब तक मैंने यहाँ पर घर की बनी हुई दही ले ली है, जिसे स्ट्रेनर में डाल दिया है और उसे एक चम्मच की मदद से स्ट्रेन करेंगे स्ट्रेनर के थ्रू। ऐसा करने से हमारी दही बहुत स्मूथ बन जाती है, उसमें लम्स नहीं रहते हैं और बहुत ही शाइनिंग स्मूथ बनकर तैयार हो जाती है। सारी दही दही स्ट्रेनर से डालने के बाद हम इसमें थोड़ी सी पाउडर शुगर डालेंगे, थोड़ा सा नमक डालेंगे और इन दोनों को भी स्ट्रेनर के थ्रू बाहर निकालेंगे। दही, चीनी, नमक को हमने छान लिया है और आप देख सकते हैं दही हमारी बहुत ही स्मूथ बनकर तैयार हो चुकी है। दही हमारी रेडी है और वड़े भी हमारे फूल चुके हैं। अब हम प्लेटिंग करेंगे, जिसके लिए वड़ों को हाथ में रखेंगे और धीमे धीमे जो इनमें एक्सेस वाटर है उन्हें निकाल देंगे, जिससे कि जब हम इसे दही में डालें तो ये दही का भी फ्लेवर थोड़ा सा ऑब्जॉर्ब करें। वड़े हमें उतने ही स्क्वीज़ करने हैं जितने हमें प्लेट करने हैं, सारे के सारे नहीं करने हैं, बाकी सब पानी में डूबे हुए रहने देने हैं। उसके बाद थोड़ी सी दही प्लेट में निकालेंगे और जो वड़े हमने स्क्वीज़ किए हैं उन्हें प्लेट में अच्छे से लगा देंगे। उसके बाद फिर से दही को वड़ों के ऊपर डाल देंगे, जिससे कि वड़े दही से ढक जाएं। इसके बाद इसके ऊपर इमली की खट्टी मीठी चटनी, हरी धनिया की हरी वाली चटनी और भुने हुए जीरे के पाउडर और चाट मसाला पाउडर डालकर स्प्रिंकल करेंगे और दही बड़ा को सर्व करने के लिए रेडी कर देंगे। इसके बाद हम बनाएंगे पनीर की सब्ज़ी, जिसके लिए पैन में डालेंगे तेल, थोड़ा सा बटर, बटर को मेल्ट होने देंगे। एक बार बटर मेल्ट हो जाए उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच साबुत जीरा। जीरा को कड़कने देंगे। इस सब्जी में हमें लहसुन प्याज का इस्तेमाल नहीं करना है क्योंकि हम व्रत के लिए बना रहे हैं। इसमें डालेंगे खड़े मसाले, जिसमें से तीन चार लाल मिर्च, तेज़पत्ता, दालचीनी और जावित्री, बड़ी इलायची, छोटी इलायची और थोड़ा सा लौंग डाल दिया है। खड़े मसालों को थोड़ा सा भुनना है, जलाना नहीं है, ज़्यादा नहीं भुनना है। इसके बाद मैंने यहाँ पे चार पांच मीडियम साइज़ के कटे हुए टमाटर को मोटा मोटा रफली काट लिया है, इसे ऐड कर देंगे। इसमें थोड़े से हरी धनिया के डंठल डालेंगे, दस से बारह काजू की कलियाँ डाल देंगे और नमक डालकर इन सब चीज़ों को चलाएंगे और मीडियम आंच पर इन्हें थोड़ा सा हम भून लेंगे।
टमाटर को थोड़ा सा भुनने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा। उसके बाद हम इसमें बेसिक मसाले डालेंगे, जैसे कि एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर और मसालों को डालकर इन्हें भी थोड़ा सा भून लेंगे। मसालों को टमाटरों के साथ भूनने से मसाले भुन भी जाते हैं और जलते भी नहीं हैं, इसलिए मैं इसे टमाटर के साथ एक से दो मिनट के लिए धीमी आंच पर भून लूँगी। इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और ढक कर छोड़ देंगे टमाटर को पकने तक के लिए। जब हमारे टमाटर मशी हो जाएंगे तब हम इन्हें बंद कर देंगे। टमाटर को थोड़ी देर पकाते हुए हो चुका है और आप देख सकते हैं टमाटर हमारे अच्छे से गल चुके हैं। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। जब तक ये ठंडा हो रहे हैं तब तक हम अपनी खीर बनाने की तैयारी कर लेंगे, जिसके लिए मैंने एक कढ़ाई चढ़ा दी है गैस पर। उसमें डाल दिया है एक चम्मच घी। घी के मेल्ट हो जाने के बाद मैंने यहाँ पर आधी कटोरी चावल लिया है, जिसे अच्छे से मैंने धो लिया था और थोड़ी देर के लिए भिगो दिया था। उसके बाद इसे हम फ्राई कर लेंगे घी के साथ। मीडियम आंच पर चावलों को अच्छे से हमें फ्राई करना है। एक तरफ चावल हमारे फ्राई हो रहे हैं और दूसरी तरफ मैंने गैस पे चढ़ा दिया है डेढ़ लीटर जितना दूध डालकर पतीले में बॉयल आने के लिए। जब तक हम चावल को फ्राई करेंगे तब तक हमारा दूध उबल भी जाएगा और थोड़ा पक भी जाएगा। इसी तरह से अगर आप इस रेसिपी को बनाएंगे कि अगर कुछ चीज़ ठंडी हो रही तो कुछ चढ़ा दें, कुछ पक रही हो तो साइड में कुछ और बना लें, तो बहुत ही जल्दी थाली बनकर तैयार हो जाती है, ज़्यादा समय नहीं लगता। और हम कई सारी चीज़ें बना रहे हैं तो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में बनाने की ज़रूरत नहीं होती, थोड़ी-थोड़ी भी बना सकते हैं। यहाँ पर हमारे दूध में उबाल आ चुका है, दूध को कर देंगे धीमा और इधर चावल भी हमारे लगभग भुन चुके हैं। जब इनमें हल्का सा कलर चेंज हो जाए तो इसका मतलब हमारे चावल भुन चुके हैं। चावल भुनने के बाद हम इन्हें दूध में ऐड कर देंगे।
खीर को हमें धीमी आंच पर ही पकाना है। तेज़ आंच पर अगर हम खीर को पकाएंगे तो चावल तले से जलने लगेंगे, इसलिए खीर के नीचे धीमा कर देंगे और इसे धीमी आंच पर पकने के लिए छोड़ देंगे साइड में। तब तक हम चलते हैं अपने ग्रेवी की तरफ। ग्रेवी हमारी ठंडी हो चुकी है। अब हम इसे एक मिक्सर ग्राइंडर जार में डाल देंगे। डालने के बाद पैन में थोड़ा सा पानी डालकर धुलकर उसे भी इसी में ऐड कर देंगे। पानी डालकर इसे अच्छे से एक स्मूथ पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। यहाँ पर हमारा स्मूथ पेस्ट बनकर तैयार हो चुका है, आप देख ही सकते हैं।
इसके बाद हम कढ़ाई चढ़ाएंगे गैस पर, उसमें डालेंगे एक टेबल स्पून जितना तेल। उसमें डाल दूंगी मैं कसूरी मेथी। तेल में कसूरी मेथी को थोड़ा सा फ्राई करेंगे, इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। थोड़ा सा फ्राई करने के बाद जो हमने ग्रेवी बनाकर तैयार की थी उसे इसमें पोर कर देंगे। ग्रेवी को मीडियम आंच पर थोड़ी देर के लिए भून लेंगे।
थोड़ी देर ग्रेवी को पकाने के बाद हमने जो इस जार में मसाले को पीसा था उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। पानी को ग्रेवी में ऐड कर देंगे और उसके बाद आपको जितनी ज़रूरत हो उतना पानी और ऐड कर लें। मैंने यहाँ पर ग्रेवी को थोड़ा पतला कर दिया है क्योंकि हमें थोड़ी ग्रेवी पतली ही चाहिए। और इसमें पनीर डालने के बाद इसे थोड़ी देर और पकाएंगे तो और ज़्यादा थिक हो जाएगी, इसलिए मैंने पानी थोड़ा ज़्यादा रखा है। उसके बाद ग्रेवी में जब उबाल आ जाए तब हम इसमें ऐड कर देंगे मोटे-मोटे टुकड़ों में कटा हुआ पनीर। पनीर मैंने यहाँ पर तीन सौ इस्तेमाल किया था, आपको जितने ज़रूरत हो उतने डाल दीजिए।
पनीर डालने के बाद इसे धीमे आंच पर थोड़ी देर पकाएंगे। यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ घर का बना हुआ आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर।
इसके बाद हम इसमें थोड़े से पनीर को कद्दूकस करके ग्रेवी में डाल देंगे। जब हम पनीर को कद्दूकस करके ग्रेवी में डालते हैं तो ग्रेवी हमारी थोड़ी सी थिक हो जाती है, थोड़ी रिच भी हो जाती है। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है ग्रेवी में। आपको लहसुन प्याज की कमी महसूस नहीं होगी इस रेसिपी में। पनीर को डालने के बाद थोड़ी देर पकाएंगे। साइड बाय साइड हम खीर को भी बीच-बीच में चलाते रहेंगे, चेक करते रहेंगे जिससे कि वो जले नहीं। यहाँ पर पनीर को थोड़ी देर पकाने के बाद हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। उसके बाद एक मिनट के लिए और पका लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक मिनट में ही अच्छे से पक चुका है। ग्रेवी ने तेल छोड़ दिया है, इसका मतलब ग्रेवी हमारी अच्छे से पक चुकी है और काफ़ी ज़्यादा थिक भी हो चुकी है।
सब्जी हमारी बनकर तैयार हो चुकी है और इधर खीर को भी पकते हुए थोड़ा सा टाइम हो चुका है, इसलिए इसमें हम ऐड कर देंगे ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स में मैंने काजू, बादाम और थोड़ा सा पिस्ता लिया है। काजू को मैंने बस दो कलियों में तोड़ दिया है। इसे डालकर खीर को चला देंगे और फिर से धीमी आंच पर इसे पकने के लिए छोड़ देंगे। खीर अभी बनी नहीं है। इसके बाद हम बनाने चलेंगे पुलाव। पुलाव के लिए मैंने कुकर को चढ़ा दिया है गैस पर। इसमें डालेंगे दो चम्मच घी। घी डालने के बाद इसमें खड़े मसाले डालेंगे, तेज़पत्ता, बड़ी इलायची और दालचीनी। ज़्यादा मसाले मैंने ऐड नहीं किए हैं। उसके बाद थोड़ा सा इन्हें पकाएंगे। इसके बाद इसमें एक चम्मच साबुत जीरा ऐड करेंगे। जीरा मैंने थोड़ा ज़्यादा रखा है और इसे कड़कने देंगे क्योंकि हम जीरा राइस बना रहे हैं। जीरा राइस में जीरा थोड़ा ज़्यादा जाता है। अगर आप चाहें तो पुलाव भी बना सकते हैं, कोई एक चावल का आइटम होता है। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे दस बारह काजू की कलियां, जिसे मैंने बीच में से तोड़ दिया है। थोड़ा सा इन्हें फ्राई करेंगे इनका कलर चेंज होने तक। यहाँ पर काजू की कलियां भून चुकी हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे बासमती राइस। मैंने यहाँ पर एक कटोरी राइस को पहले ही धुलकर अच्छे से आधे घंटे के लिए भिगो दिया था। इसे ऐड करने के बाद जितना हमारा चावल है उसका डेढ़ गुना पानी डालेंगे। एक कटोरी चावल में डेढ़ कटोरी पानी ऐड करना है। उसके बाद इसमें आधा नींबू का रस डालेंगे। नींबू का रस बहुत ज़रूरी है, इससे हमारे चावल आपस में चिपकते नहीं हैं। उसके बाद थोड़ी सी हरी धनिया डाल देंगे अच्छा कलर के लिए, और थोड़ा सा नमक डालने के बाद हम कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और एक सीटी आने तक इसे मीडियम आंच पर पका लेंगे। एक सीटी के बाद गैस को बंद कर देंगे और इधर हम चेक कर लेंगे अपनी खीर को। खीर हमारी काफ़ी देर से पक रही है और थोड़ी और ज़्यादा पक चुकी है। आप देख सकते हैं चावल थोड़े थोड़े घुलने लगे हैं। सीटी के रिलीज हो जाने के बाद हम कुकर का ढक्कन खोलेंगे और उसे चेक करेंगे कि हमारे चावल प्रॉपर पके हुए हैं कि नहीं। यहाँ पर आप देख सकते हैं चावल हमारे बहुत ही अच्छे से पके हैं। अभी थोड़े गर्म हैं इसलिए आपस में चिपक रहे हैं, लेकिन ठंडे होने के बाद बहुत ही अच्छे खिले खिले चावल बने थे। अभी भी ये खिले ही हैं।
हमारा जीरा राइस बनकर रेडी हो चुका है और इधर खीर भी पक चुकी है, चावल अच्छे से घुल चुके हैं। इसलिए इसमें अब लास्ट में हम ऐड करेंगे एक चौथाई कटोरी चीनी। चीनी हमारे यहाँ सब कम खाते हैं इसलिए मैंने एक चौथाई कटोरी ऐड की है। अगर आपके यहाँ ज़्यादा खाते हैं तो आप आधी कटोरी भी ऐड कर सकते हैं। चीनी ऐड करने के बाद दो मिनट के लिए मीडियम आंच पर खीर को पकाएंगे। उसके बाद गैस को बंद कर देंगे। खीर हमारी बनकर तैयार हो गई है।
इधर मैंने गैस पे चढ़ा दिया है तेल पूड़ियों को फ्राई करने के लिए। तेल को अच्छा गर्म कर लें, उसके बाद एक एक करके पूरियों को डालते जाएं और उन्हें फ्राई करते जाएं। मैंने इसमें आटा गूंदने के तरीके को नहीं दिखाया है, ना ही पूरी को बेलते हुए दिखाया है। अगर आपको चाहिए तो कमेंट कीजिए, मैं वो भी दिखाऊंगी। वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती है इसलिए मैंने उसे ऐड नहीं किया है। यहाँ पर हमारा सारा खाना बनकर तैयार हो चुका है। हमने सारी चीज़ें बनाकर तैयार कर ली हैं। यहाँ पर हमारी कढ़ी, फरे, पुलाव और खीर, दही बड़े और पनीर की सब्ज़ी, पूरी सारी चीज़ें बनकर तैयार हो चुकी हैं। हमारी तरफ यही सारी चीज़ें थाली में बनती हैं करवा चौथ के दिन। आपकी तरफ अगर कुछ अलग बनता है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, जिससे मुझे पता चल सके कि आपके स्टेट में क्या अलग बनता है। उसके बाद हम यहाँ पर थाली को प्लेट कर देंगे। यहाँ पर मैंने सारी चीज़ें कटोरी में डालकर रख दी है, आप देख ही सकते हैं। सबसे पहले मैंने रखा है फरा, फिर पनीर की सब्ज़ी, खीर और फिर कढ़ी। उसके बाद मैंने दही बड़े की कटोरी भी रख दी है। थोड़ा सा मैंने पापड़ भी रखा है। चावल और पूरी के साथ गर्मा गर्म इसे सर्व करें। आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी बताइएगा ज़रूर।